नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। मैं Harish Ranawat आप लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूं। जैसा कि आप लोग पीछे देख ही रहे होंगे बोर्ड के अंतर्गत हम लोग आज राजस्थान के राजस्थान व उसके जिलों की आकृति के बारे में देखने वाले हैं। लगभग दो पाँच मिनट की ही क्लास रहेगी, ज़्यादा लंबी क्लास नहीं रहेगी। आप लोग तसल्ली से बैठ के रहना। हम लोग राजस्थान स्वयं, उसकी आकृति, भारत की तुलनात्मक आकृति और अन्य जिलों की आकृति के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसा कि हम लोग जानते हैं, भारत की जो आकृति मानी जाती है वो सम चतुर्भुज आकार मानी जा सकती है। राजस्थान की आकृति भी विषम चतुर्भुज आकार है और राजस्थान की जैसी आकृति सेम टोंक की मानी जा सकती है। राजस्थान की आकृति के बारे में टी एच हैंडले के द्वारा कहा गया था कि राजस्थान की आकृति पतंगाकार है। राजस्थान के अन्य जिलों की यदि हम आकृति की बात करें तो उनकी आकृति और स्वरूप के बारे में बात कर सकते हैं। राजस्थान के टोंक जिले की आकृति की बात की जाए तो पतंगाकार मानी जा सकती है। राजा ऑस्ट्रेलिया की बात की जाए तो वो ऑस्ट्रेलिया की आकृति राजस्थान के उदयपुर के जैसी है। तो राजस्थान के उदयपुर से अलग अलग ही हुआ अभी हाल ही में सलूम्बर, उसकी आकृति भी कैसी मानी जा सकती है, मूल रूप से ऑस्ट्रेलिया के जैसी मानी जा सकती है। चित्तौड़ की आकृति इल्ली के समान, उसके मुख्य गोड़ भाग की जो आकृति है वो घोड़े की नाल के समान है। राजसमंद की तिलक के समान मानी जा सकती है। जैसलमेर जो हम लोगों का है, उस जैसलमेर की आकृति सामान्य रूप से बहुभुजाकार या सप्त सात भुजाओं वाली मानी जा सकती है। अलग अलग जिले की हम लोग आकृतियों की बात करने वाले हैं। यहाँ भारत की आकृति है तो चतुष्कोणीय मानी जा सकती है। तो भारत की आकृति चतुष्कोणीय है तो राजस्थान की आकृति कैसी है, विषम कोणीय चतुर्भुजाकार मानी जा सकती है या रोम्बस इसकी आकृति है या पतंगाकार, ऐसा कहने वाला टी एच हैंडले है। जिलों की आकृति की बात की जाए तो टोंक की जो आकृति है वो टोंक की आकृति राजस्थान के समान मानी जाती है, लेकिन अब इस टोंक का कुछ भाग केकड़ी जिले को दे दिया गया है, केकड़ी जो अजमेर से अलग हुआ है। जैसलमेर की आकृति सात दिशाओं वाली या बहुभुज मानी जा सकती है। जैसलमेर की आकृति, जैसलमेर ऐसा लगता है जैसे कोई रेगिस्तान के अंतर्गत लंगर डाले जहाज के समान ये दिखाई दे सकता है। जैसलमेर का किला भी है, उसके अंतर्गत जैसलमेर के सात दिशाओं वाला या बहुभुज के समान माना जा सकता है। जालोर की आकृति बैल मछली के समान मानी जा सकती है और जालोर से अभी हाल ही में एक जिला अलग हुआ है जिसे सांचौर कहते हैं। अर्थात सांचौर और जालोर दोनों की आकृति देखी जाए तो ऐसी दिखाई देती है जैसे कोई बैल मछली है जो पानी में डुबकी लगा रही है।
सिरोही की आकृति है सामान्य रूप से मेंढक के समान मानी जा सकती है। सिरोही की आकृति कैसी मानी जा सकती है? मेंढक के समान मानी जा सकती है। भीलवाड़ा की आकृति आयताकार मानी जा सकती है। यदि शाहपुरा और भीलवाड़ा दोनों की आकृति पूछे तो वो भी आयताकार मानी जा सकती है। चित्तौड़ की आकृति इल्ली या घोड़े की नाल के समान दिखाई दे सकती है। घोड़े की नाल जैसे कि आप लोगों ने देखा होगा, गाय के गुरके जैसी घोड़े की नाल के समान हो सकती है। किसकी आकृति? घोड़े की नाल के समान चित्तौड़ की आकृति। अजमेर, अजमेर की आकृति त्रिभुजाकार मानी जा सकती है। अजमेर की आकृति त्रिभुजाकार है तो ब्यावर, केकड़ी, अजमेर इन तीनों जिलों की वर्तमान में स्थिति की यदि बात की जाए तो ये तीनों जो जिले हैं ब्यावर, केकड़ी, अजमेर, ये भी त्रिभुज त्रिभुजाकार माने जा सकते हैं। अकेले अजमेर की आकृति देखी जाए तो वो भी त्रिभुजाकार है। उदयपुर की और बांसवाड़ा संभाग की यदि आकृति की बात की जाए, आज वर्तमान में ये बांसवाड़ा संभाग राजस्थान के अंतर्गत दस संभाग है, तो उनमें उदयपुर और बांसवाड़ा दोनों संभागों की आकृति देखी जाए तो वो श्रीलंका के समान मानी जा सकती है। यदि हम लोग बात करें उदयपुर की आकृति को लेकर तो उदयपुर की आकृति ऑस्ट्रेलिया के समान मानी जा सकती है। उदयपुर से अलग हुआ सलूम्बर, यदि हम बात करें उदयपुर की और सलूम्बर की, दोनों की आकृति कैसी हो सकती है तो ऑस्ट्रेलिया के समान मानी जा सकती है। उदयपुर संभाग की आकृति श्रीलंका के समान मानी जा सकती है। बात करते हैं हम जोधपुर की, तो जोधपुर की आकृति मयूर के समान है। जोधपुर की आकृति कैसी है? मयूर के समान। लेकिन जोधपुर से अभी हाल ही में कुछ जो जिले अलग हुए हैं, जोधपुर से जोधपुर ग्रामीण अलग हुआ है। आगे हम बात करते हैं जोधपुर से फलोदी अलग हुआ है, तो जोधपुर, जोधपुर ग्रामीण और ये फलोदी जो जिले की आकृति हो सकती है वो मूल रूप से मयूर के समान मानी जा सकती है, अर्थात बोले तो मोर के समान। राजसमंद की जो आकृति है सामान्य रूप से तिलक के समान मानी जा सकती है। बात करते हैं हम सीकर की, बोलो कौन से कर की? सीकर की। सीकर की आकृति अर्धचंद्राकार, प्याले नुमा, कटोरी नुमा, कैसी भी हम लोग मान सकते हैं। तो सीकर की आकृति अर्धचंद्राकार, प्याले नुमा, कटोरे नुमा मानी जा सकती है। बात करते हैं दौसा धनुष, दौसा धनुष, दौसा की आकृति सामान्य रूप से बताई जा सकती है धनुष के समान। दौसा की आकृति कैसी मानी जा सकती है? धनुष के समान। करौली और धौलपुर दोनों को यदि हम शामिल कर दें तो इसकी आकृति बतख के समान, करौली धौलपुर, करौली धौलपुर की आकृति बतख के समान मानी जा सकती है। भरतपुर की आकृति है गिलहरी के समान। भरतपुर की आकृति किसके समान मानी जा सकती है? गिलहरी के समान मानी जा सकती है। लेकिन हमें पता है कि भरतपुर से अभी हाल ही में एक जिला अलग हुआ है डिग। यदि डिग और भरतपुर दोनों की सामान्य आकृति की बात की जाए तो इसकी आकृति भी गिलहरी के समान मानी जा सकती है। बात करते हैं हम राजस्थान के सबसे उत्तरतम जिले की, तो राजस्थान के उत्तरतम जिले की जो आकृति होगी या तो वो कुर्सी के समान होगी या सोफे के समान होगी। किसके समान होगी? कुर्सी के समान, सोफे के समान, वह अंग्रेजी एल अक्षर के समान इसकी आकृति मानी जा सकती है। अब हम वापस से बात करें कि राजस्थान व उसके जिलों की सामान्य आकृतियों की हम बात कर रहे हैं। भारत की आकृति चतुष्कोणीय मानी जा सकती है, चार फुटा है भारत तो चतुष्कोणीय मानी जा सकती है। राजस्थान की आकृति विषम कोणीय चतुर्भुजाकार मानी जा सकती है। राजस्थान की आकृति पतंगाकार बताने वाला जो विद्वान था वो टी एच हैंडले था। जिलों की आकृति की बात की जाए तो टोंक की आकृति राजस्थान के समान मानी जा सकती है। टोंक का कुछ भाग अभी केकड़ी को दे दिया गया है। जैसलमेर की आकृति सात दिशाओं वाली बहुभुज के समान मानी जा सकती है। जालोर और सांचौर की आकृति वेल मछली के समान मानी जा सकती है। सिरोही की आकृति की यदि बात की जाए तो ये बैठे हुए मेंढक के समान दिखाई देती है। यदि हम भीलवाड़ा की बात करें तो भीलवाड़ा से अलग हुआ है शाहपुरा, तो शाहपुरा और भीलवाड़ा दोनों की आकृति की बात की जाए तो ये आयताकार हो सकती है। चित्तौड़ के मुख्य भाग की आकृति तो इल्ली के समान है, गौड़ बाग की आकृति उसके घोड़े की नाल के समान मानी जा सकती है। अजमेर की आकृति पूर्व में त्रिभुजाकार मानी जा सकती है, लेकिन अजमेर से ब्यावर, केकड़ी और अजमेर इन तीनों को यदि शामिल कर दिया जाए तो इनकी आकृति भी त्रिभुजाकार मानी जा सकती है। उदयपुर और बांसवाड़ा संभाग की दोनों की आकृतियों की बात की जाए सम्मिलित रूप से तो श्रीलंका के समान हो सकती है। आगे हम बात करेंगे सीकर की जो आकृति है वो अर्धचंद्राकार, प्याले नुमा, कटेरू कटोरे नुमा हो सकती है। दौसा की आकृति दौसा धनुष, दौसा धनुष, दौसा की आकृति धनुष के समान है। धौलपुर और करौली की आकृति की बात की जाए तो ये बतख के समान मानी जा सकती है। भरतपुर की आकृति गिलहरी के समान मानी जा सकती है और भरतपुर और डिग दोनों की पूछी जाए तो वो भी जो आकृति है वो गिलहरी के समान मानी जा सकती है। बात करते हैं हम भरत भरतपुर की तो उसकी आकृति भी गिलहरी के समान है। यदि हम बात कर लेते हैं हनुमानगढ़ की तो हनुमानगढ़ की आकृति है जो वो कुर्सी के समान मानी जा सकती है, बैठे हुए सोफे के समान, सोफे के जैसी या एल अक्षर के जैसी इसकी आकृति हो सकती है। आगे हम लोग प्रमुख राजस्थान के जिलों के संस्थापकों के बारे में अध्ययन करेंगे। आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए। धन्यवाद।